मुझा पूस्त हेलोपद्स यूप्ट्स वेलकम करते हैं आपका अपने यूटूप चैनल पर जिसका नेम एकौनोमिक्स हब। और आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे chapter 2nd macroeconomics के chapter 2nd के बारे में some basic concepts of macroeconomics तो students चली शुरुआत करते हैं इसमें topic के साथ में जिसमें topic यहां पर आपका आता है सबसे पहले goods goods होता क्या है देखे students goods होता है that are directly or indirectly satisfying the human wants जो human wants को directly और indirectly दोनों तरीके से satisfied कर सके तो उसको हम कहते हैं goods तो देखे students that give the directly or indirectly satisfaction to the human wants for example इसमें देगे example भी हमने यह पर लिखा जैसेगी shirt कोई भी consumer हो shirt को consume करेगा तो वो उसको एक तरीके से directly satisfied करेगी machine एक तरीके से indirectly satisfied करेगी अगर को producer machine को consume कर रहा तो वो इसको indirectly satisfied भी करेगी तो देखे students goods आपके वो ही होंगे जो आपके human wants को directly और indirectly satisfied करेगी shoes है, machine है, shirt है, etc. तो यह होते हैं हमारे goods goods is a tangible in nature, एक तरीके से tangible होता है goods nature के, अपने nature में वो tangible होता है जिसको हम easily देख सकते हैं, feel कर सकते हैं, touch भी हम उसको कर सकते हैं students आगे इसमें topic आपका आता है classification of goods goods कितने type का है या goods को किस तरीके से classify किया गया तो देखिए students यहाँ पर goods को अलग-अलग terms में define किया गया, अलग-अलग terms में इसको classify भी किया गया goods एक तो आपके intermediate goods होते हैं, एक आपके final goods होते हैं और यहाँ पर एक आपके consumer goods हैं और एक आपके capital goods हैं कंजियूमर goods को हम construction goods भी कहते हैं, क्योंकि Cornumer जिस goods को consume का रहा पर-चेज कर रहा वहché का लारते हैं और जिन goods को वो consume कर रहा वो consumption कर रहा वह on goods का, तो हैं लिए पहले यहाँ पर आपकेा सामने आते intermediate goods and final goods तो हम आपको पहले यही इसमें डिफाइन करेंगे इस वीडियो में कि intermediate goods क्या होता है और final goods इसमें क्या होता है तो स्ट्वेंट्स आगे हम इसमें discuss करते हैं आपके साथ में सबसे पहले intermediate goods को तो देखिए स्ट्वेंट्स intermediate goods होता क्या है intermediate goods are those goods which do not cross the boundary line of production वो अभी उसने एक प्रोडक्शन की बाउंड़ी लाइन को good को उसिंट रहा है जैसे हम इसमेंगो ले ले लेते इंट्रमीड गूड्स में for example कोई भी आप इसमें raw material ले लीजे raw material देखेए strength कोई भी raw material अगर हम किसी goods को produce करने के लिए use कर रहे हैं तो वो raw material जैलाएगा आपका intermediate goods तो उस goods को हम कहते हैं intermediate goods जो final user के use के लिए भी अभी ready नहीं है they are not ready for the use of final user जो अभी final user के use के लिए भी बिल्कुल भी ready, तयार भी बिल्कुल भी नहीं है तो strengths उन goods को हम कहते है intermediate goods It is not ready for the use of final user या फिर final consumer वो अभी final user के लिए और final consumer के use के लिए बिल्कुल भी ready नहीं है जैसे इसमें next point यहां पर आपका आता value is still to be add to these goods तो ध्यान समझी strengths इस point का दे की मतलब क्या है value is still to be added इन goods में हर level पे value add की जाती है जैसे example हम इसमें लेते हैं एक carpenter ने suppose कीजिए अपने एक carpenter ने furniture को produce करने के लिए क्या किया वुड को purchase किया उसने क्या किया वुड को purchase किया तो जो उसने जितने amount का उसने suppose कीजिए 100 रुपीज की उसने वुड purchase करी और उसमें थोड़ा उसने महनत किया थोड़ा उसने work किया जिसकी cost वहां पर आई कितनी 300 जिसकी वहां पर cost आई 150 बाद में उसने अपना उसमें फरनीचर प्रॉफिट भी इंक्लूड किया 200 और बाद में उसको फरनीचर को क्या करा सेल कर दिया कितने में 450 में तो हर लेवल पर इन गुट्स की वैल्यू क्या होती है एड होती चली जाती है जितना हम इसके अंदर वर्क करते हैं तो समझ माया स्ट्रेंट से यह पॉइंट एक बार इस पॉइंट को दुबारा समझ लीजे वैल्यू इस तेल टू बी एड़े चली जाती है चली जाती है आगे फ्लेंट पॉइंट यहां पर आपका आता है वैल्यू ओफ इंटर्मीडियेट गूड्स अल्टिमेटली बिकम आप और फाइनल गुद्ट्स तो देखिए श्ट्रेंट्स जो इन्टर्मीडियेट गूड्स की वैल्यू है इडिस आप पर of basically a final goods अब यहां देखिए हमने एक raw material खरीदा था था एक example में wood, wood से हमने उसको convert किया था एक final goods में furniture में furniture को हमने उसमें convert किया था तो जो furniture की value of 450 इसमें आपके intermediate goods 100 की value थी जो हमने wood purchase किया था वो भी इसके इंदर include है आगे strength देखिए point यहां पर आपका आता expenditure incurred by यह producer on intermediate goods जितना भी expenditure करता producer intermediate goods में तो वह value कहलाती है आपका intermediate और intermediate consumption वह expenditure में जितनी value उसने intermediate goods में जितना भी उनको consume करने के लिए producer ने expenditure किया वह value कहलाएगी आपका intermediate cost या intermediate consumption और सबसे बड़ा main point इसमें यही आता है value of these goods not include in the estimation of national income national income में यह value इनकी calculate नहीं होती intermediate goods की तो देखिए students these goods value of these goods is not estimate in the process of national income क्योंकि यह problem arise करती है double counting की इसलिए हम इनको इसमें include नहीं नहीं करते हैं तो देखिए students यह था हमारा यह था intermediate goods Hello friends discuss करते हैं हम आपके साथ में final goods को final goods देखिए क्या है पहले अभी हमने discuss किया है intermediate goods और उसकी कुछ characteristics बताएं कि क्या क्या उसके अंदर जो उसके अंदर highlight होती है हम discuss करते हैं आपके साथ में students final goods को final goods क्या होता है तो देखिए students final goods are those goods which cross the boundary line of production जो production की boundary line को cross कर चुका है and they are ready for the use of final user वो final user के लिए बिल्कुल ready है final user final consumer final producer उसको use कर सकता है for example car car को अगर मैं as a household उसको अपने satisfaction के लिए मैं उसको consume कर रहा हूं तो car is a final goods और car को अगर कोई taxi driver taxi के लिए use कर रहा है तो वो car उसके लिए कह लाएगी students intermediate goods तो देखिए यहां पर it raffled to those goods which have crossed the boundary line of production जो production की boundary line को cross कर चुका है and ready for the use of final final user या फिर final consumer जो final user के लिए बिल्कुल use के लिए बिल्कुल ready furniture purchase करता है strengths कोई भी consumer consumer अपने satisfaction के लिए कोई furniture purchase करता है को शायद purchase करता है तो डारेक्ली उसको human wants को उसको satisfied कर रही है तो वो कहलाएगी आपकी final वो कहलाएगी final goods तो देखिए strength expenditure on final on final consumer goods by household अगर household किसी final goods expenditure कर रहा है उनको consume करने के लिए तो expenditure कहलाएगा आपका consumption expenditure अगर final goods की देखिए strength need होती है साथ में producer को भी अगर कोई producer final goods पर expenditure कर रहा है final goods पर expenditure कर रहा है अपनी human wants को या फिर अपने production के अपने कोई goods produce करने के लिए तो वो उसके लिए कहलाएगा students investment expenditure expenditure on final producer goods by the producer is called investment expenditure strength final goods पर expenditure producer भी कर सकता है और consumer भी household भी कर सकता है household जो अपने घर गरस्ती को चला रहा है तो देखिए strength अब आगे इन में आगे इसकी value कैसे calculate होगी expenditure on final goods equal to consumption expenditure plus investment expenditure दोनों expenditure को अगर हम plus करेंगे तो final goods की value वहाँ से calculate हो जाएगी तो strength यह था आपका final goods तो इस तरीके से इस तरीके से final goods कौम ने यहाँ पर classify किया है आपके साथ में इसमें कोई भी आप example ले लीजिए जैसे कि आपका मैंने भी एक example आपको बताया का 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 के साथ में हम ले सकते milk अगर milk कोई consumer use कर रहा है for our satisfaction आप इसको milk का use करते हैं पीने के लिए अपनी health को improve करने के लिए तो milk consume by a household is a final goods कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और आने वाली वीडियो के लिए बैल आइकन को प्रेस करना न भूलें थैंक्यू